राम राम। अक्सर लोगों ने सुन रखा होता है, पढ़ रखा होता है या उनको जानकारी होती है कि जब बृहस्पति ग्रह की महादशा आएगी तो जीवन में शुभता बढ़ जाएगी, किस्मत का साथ मिलेगा, तरक्की होगी, अच्छा समय आने वाला है। लेकिन जब बृहस्पति ग्रह की महादशा आती है, विपरीत प्रभाव मिलते हैं, जीवन में रुकावटें, बाधाएँ बढ़ जाती है और जिस बृहस्पति की महादशा का इंतजार उत्सुकता के साथ लोग कर रहे होते हैं वो परेशानी देने वाली हो जाती है। ऐसा क्यों होता है? क्या बृहस्पति जैसे ग्रह की महादशा अशुभ फल देती है? और क्या है इस महादशा के, बृहस्पति की महादशा के उपाय, इस पर चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें। बृहस्पति ग्रह, जैसे कि आप सभी जानते हैं, ये देवताओं के गुरु हैं lalkitab के अनुसार, और ग्रहों के भी गुरु हैं। तो यहाँ पर बृहस्पति ग्रह की महादशा हर किसी के जीवन में बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखती है। जब इस ग्रह की महादशा लगती है तो इंसान को एक, अ, इंतजार होता है कि जीवन में शुभता आएगी, लेकिन ये बात कहीं ना कहीं गलत सिद्ध होती है जब उस ग्रह की महादशा आती है और जीवन में तकलीफें बढ़ जाती हैं। सबसे पहले ये समझे, पहले हमने ये समझना है बृहस्पति क्या है। बृहस्पति धर्म है, बृहस्पति देवी देवता है जिस पर आप आस्था रखते हैं, आपके गुरु हैं। बृहस्पति आपके घर के बुजुर्ग हैं। बृहस्पति आपका वो ज्ञान है जो आपने कॉलेज लाइफ या स्कूल लाइफ में हासिल किया है। अब आपको बृहस्पति ग्रह की महादशा लग गई जिसका इंतजार आप बड़े वर्षों से कर रहे थे। ये जो चीजें मैंने आपको पीछे बताई हैं ना, इनके साथ अगर आपने सही व्यवहार नहीं किया होगा तो आपको बृहस्पति ग्रह कभी भी शुभ फल नहीं देंगे। समझते हैं कैसे? बृहस्पति धर्म के कारक है। अगर आप तीर्थ यात्राएँ नहीं करते, साल में कम से कम एक या दो गंगा स्नान आप नहीं करते, तो बृहस्पति आपको शुभ फल नहीं देंगे। आपके घर के नजदीक जो मंदिर है या आपके धर्म के अनुसार जो धार्मिक जगह है, आप उसका इज्जत मान नहीं करते, वहां पर नहीं जाते, तो बृहस्पति ग्रह शुभ फल नहीं देंगे। आप धर्म का कोई ज्ञान खुद हासिल करके अपने परिवार वालों को उस धर्म की बात का अनुसरण नहीं कराते या उनको वो बात नहीं बताते, तो आप पर बृहस्पति की महादशा अंतर्दशा शुभ फलदायी नहीं होगी। आप अहंकार से भरे हैं, इगोइस्टिक हैं, तो आप पर बृहस्पति ग्रह की महादशा का कोई लाभ नहीं होने वाला। आगे चलता हूं, बृहस्पति ग्रह बुजुर्गों के कारक है। अगर आप सफेद बालों वाले बुजुर्गों का मान सम्मान नहीं करते, अपने धर्म के जो धर्म गुरु हैं या आपके जो गुरु महाराज हैं उनका सम्मान नहीं करते, समय समय पर उनका आशीर्वाद नहीं लेते, ऋषि मुनियों का सम्मान नहीं करते, अपने धर्म का निरादर करते हैं, तो आपको बृहस्पति ग्रह की महादशा कभी भी शुभ फल नहीं देगी। अपने बुजुर्गों का मान सम्मान भी नहीं करेंगे तो भी ये आपको शुभ फल नहीं देने वाले। घर में गोल्ड ना हो, घर में अगर आपके गोल्ड ना हो और घर की गृहिणियों को गोल्ड बार-बार बनाने की आदत ना हो, आपका गोल्ड गिरवी पड़ा हो और आपके घर का गोल्ड बिक चुका हो, तो बृहस्पति किसी काम के नहीं आने। तो ये सिर्फ आपके लिए पीड़ादायक बन के ही आएंगे। अब देखिए, कई लोगों की शिक्षा कम होती है, इसका मतलब बृहस्पति और सूर्य कहीं ना कहीं डैमेज हुए हैं, ठीक है ना। अगर वह व्यक्ति वैसे ही धार्मिक ज्ञान अपने अंदर बढ़ाता रहे तो बृहस्पति अच्छे होने लग पड़ते हैं। तो अगर शिक्षा कम है तो भी बृहस्पति खराब है, और अगर शिक्षा है और धर्म को नहीं पढ़ रहे तो भी बृहस्पति खराब है। तो धर्म का अनुसरण करना, धर्म का प्रचार करना, धर्म के बारे में खुद भी कहीं ना कहीं जानकारी हासिल करना और लोगों को ना भी बताओ अगर आपकी मर्जी है, लेकिन बताओ तो अच्छी बात है। अच्छी बातें लोगों तक पहुंचानी चाहिए जो धर्म से जुड़ी हो, कम से कम अपने परिवार वालों को तो ज़रूर बतानी चाहिए, तो बृहस्पति काम करते हैं, ऐसे नहीं। अब ये जो बातें मैंने आपको बताई है और आप बृहस्पति ग्रह की महादशा से गुजर रहे हो तो इनको सुधारो, धर्म का पालन करो, धर्म को पढ़ो, धार्मिक स्थान में जाओ, तीर्थ यात्राएं करो, बुजुर्गों का सम्मान करो, घर में जितनी हिम्मत हो आपकी उतना गोल्ड बनाओ, सौ रुपये का बना लो, पाँच सौ का बना लो, अरे कुछ नहीं तो सोने के पतरे मिलते हैं जो मिठाई पे लगाए जाते हैं, तीन सौ रुपये का पतरा आता है वो बाजार से, वही खरीद के रखने शुरू करो, लेकिन गोल्ड बनाना पड़ेगा, ठीक है ना। इसके अलावा कुछ ना कुछ शिक्षा ग्रहण करो। शिक्षा ग्रहण करने से मैं ये नहीं कह रहा स्कूल या कॉलेज में एडमिशन ले लो, कुछ भी नया सीखने की कोशिश करो, कोई आध्यात्मिक पुस्तक लाकर पढ़ने की कोशिश करो, कुछ ज्ञान हासिल करो जिससे बृहस्पति की जो महादशा आप पर चल रही है या आने वाली है वो शुभ हो जाए, चल रही है तो शुभ हो जाए। तो ऐसा करने से आप अपने बृहस्पति को अच्छा कर सकते हो। केसर का तिलक लगाना बृहस्पति के दिन यानी कि गुरुवार के दिन शुभदायी होता है। अगर आपके मकान के अंदर गंदा पानी घुसाए, है ना, बरसात का पानी घुसाए, क्या करते हैं, पानी बाहर निकालते हैं, बाल्टियां भर भर के पानी बाहर फेंकते हैं।
इसी तरह से जब किसी ग्रह की महादशा शुभ नहीं जा रही, जैसे बृहस्पति ग्रह की महादशा शुभ नहीं जा रही, तो बृहस्पतिवार के दिन चने की दाल का दान धर्म स्थान में करें, पुजारी का आशीर्वाद ले, अपने बुजुर्गों का आशीर्वाद ले, अपने गुरु महाराज का आशीर्वाद ले, गले में सोना धारण करें, नहीं तो पीला धागा या केसर का तिलक भी आपके लिए काम करेगा। आप देखेंगे आपके यही बृहस्पति ग्रह जो आपके लिए पीड़ादायक थे, शुभ फलदायक बन जाएंगे। तो यहां पर अपने जीवन को तलवार की धार पर चलाना पड़ता है और खुद तपना पड़ता है। अगर खुद तपते हो तो ही ग्रहों का शुभ फल मिलता है। बदलो अपने आप को, ग्रहों के अनुसार अपना आचरण करो, आप देखोगे ग्रह शुभ फलदायी हो जाते हैं। लेकिन एक अनुसरण करना पड़ता है, उनको एक ढंग से चलाना पड़ता है, तब वह आपको शुभ फलदायी होते हैं। सबसे पहली बात ये समझनी है। और बृहस्पति से बढ़िया ग्रह कोई नहीं है, बृहस्पति से अच्छा ग्रह ना कोई हो सकता है। जिसने इस ब्रह्मांड की रचना की, जिसने सभी ग्रह और ये सृष्टि बनाई, क्या वो ग्रह किसी लायक नहीं है? उसमें सारी शक्तियां हैं सबको बांटने की, है ना। अगर वो ब्रह्मांड तैयार कर सकता है तो किसी को कुछ भी देने की शक्ति रखता है। तो यहां पर चलाना नहीं आता लोगों को, समझ नहीं आती करना कैसे है, समझने की जरूरत है। बात वही है, अंगूर तक जब हाथ नहीं पहुंचता तो लोमड़ी कहती है आथू ये कड़वे हैं, है ना। तो जिसका हाथ पहुंचता है सही ढंग से वो उतारता है, उसको अंगूर मीठे ही लगते हैं। तो यही समझना है कि बृहस्पति ग्रह से बढ़िया ग्रह कोई नहीं है, कोई भी नहीं है, ठीक है ना। और अगर ये आपके लिए कुछ दे के नहीं गया ना, और राहु केतु जो भी देंगे ना, अगर कभी कुछ दे भी दिया, सब छीन के ले जाएंगे। हर ग्रह की महादशा पर अगर वह ग्रह आपको अशुभ फल दे रहा है अपनी महादशा में, उस पर एक वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा और आप छोटे-छोटे उपाय वो करके अपने उस ग्रह की महादशा को अच्छा कर सकते हैं। सबसे पहले मैंने बृहस्पति ग्रह की बात इसलिए की क्योंकि बृहस्पति ग्रह के बारे में एक भ्रम फैलाया जा रहा है कि बृहस्पति ग्रह शुभ फल नहीं देता, इसकी महादशा कभी भी शुभ फलदायी नहीं होती। तो ऐसा नहीं होता, अनुभव में कमी है। और सबसे बड़ी बात, जिन लोगों की बृहस्पति ग्रह की महादशा अंतरदशा शुरू हुई है, उनकी विवेक शक्ति और उनकी जीवन शैली में कमी है या उनमें कमी है, तभी उनको बृहस्पति ग्रह शुभ फल नहीं दे पा रहे। बस यही कहना था। इस वीडियो में दी गई जानकारी का लाभ माता रानी की कृपा से आपको होगा। जय माता दी।